उन्हारण आठ दो अंकों वाली कितनी संख्याएं पांस से विभाज है हल पांस से विभाज होने वाली दो अंकों की संख्याओं की शंकला इस प्रकार है दस, पंद्रा, बीस, और अंत में पंचानवे सो क्यों की तीन अंकों वाली संख्याओं है इसलिए हम सो को नहीं लेंगे हमारा अंतिम पद पंचानवे होगा यहाँ एक समांतर शेणी है जिसमें प्रथम पद ए बराबर 10 सर्वांतर डी जो है हमारे पास 15 रिण 10 बराबर पांच और अनवा पद अनवा पद अन बराबर पंचानवे चूंकि चूंकि एनवापद ए एन बराबर ए प्लस ए धन कुष्टक में एन रीन एक कुष्टक बन गुड़ा दी होता है यहाँ एन कमान 95 है तो हम एन के स्थान पे 95 रखेंगे बराबर एक कमान 10 है तो यहाँ 10 रखे धन एन हमें पता ग्याद करना है एन रीन एक कुष्टक में और डी कमान सरवांतर हमने 5 ग्याद किया है दूसरे पत से प्रथम पत को घटाया है 15 में से 10 को घटाने पर हमें 5 प्राप्त हुआ जो डी सरवांतर 5 को हमने समीकरण में रखा या 95 बराबर 10 कोष्टक को खोलेंगे तो धन 5 और 5 रिन एक से गुणाओंगा तो रिन 5 या 95 बराबर 10 में से 5 को घटाएंगे तो पांच धन 5 या 5 बराबर 95 का पक्षानतर करेंगे तो रिन 5 या 5 का पक्षानतर करने पर ये रिन 5 हुआ पांच एन को हमने बाइपक्ष में लिखा और 95 रिन 5 को दाएपक्ष में या एन बराबर 95 रिन 5 बराबर 90 और यहां 5 का पक्षानतर करेंगे तो बटा 5 तो यहां पर एन कमान 90 बटा 5 अठारा प्राब्त होंगा इस तरह से हमने देखा कि एन बराबर 18 है इसलिए पांच से विभाज दो अंकों वाली 18 संख्याए है या इस उधारन का हल होगा